देखिए, डिजिटल एंटर्टेन्मेंट is the future of entertainment, ये बात हर कोई समझ गया है, और शायद ये ही बचा है कि आई दिन कोई न कोई डिजिटल प्लाटफॉर्म जो है, वो मार्केट में आता है, उसका लॉंच होता है, ऐसे में अगर आप आध्यात्म की तरफ आकरशित होते हैं है, हर्च के दो पहलू होते हैं। हर वीडियो के लिए लाइक्स और डिसलाइक्स होते हैं वैसे ही आजकल हर अक्टर सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर भी होता है और ये इंफ्लूएंस होता है OTT या डिजिटल दुनिया की एप से वेल दूसरी एप से थोड़ा हटकर हिंदुस्तान के आध्यात्म से आपको जो जब मौका डिवोशन और आध्यात में से चुड़ा हो तो एक्टर्स भी इंटेन अटायज में नजर आएंगे है आई थिंक आई फील वेरी ब्लेस्ट की मेरी जो जर्णी रही है वह काफी अलग-अलग जॉनल में रही है स्टार्ट किया था शो रिमिक्स से और फिर अगर इसमें भी कुछ अच्छा मॉका मिला तो फिर देफिनेट्ल वाइन। देफिनेटल वाइन। वाइन। और I want to be true to myself, true to my audience, और कुछ ऐसा जो शायत, you know, मैंने पहले कभी नहीं किया हो, तो जब भी मुझे अलाओड होगा, मैं आप लोग के साथ पक्का शेर करूँगा, भी फिलहा, there's something in the loop, and just, I'll keep you guys updated. Let's hope for it, कुछ ऐसा कुछ आजा, जिसे मुझे लगे के वर्थवाइल है मेरे लिए, जो मेरे पास offers आ रहे हैं, of course, उन में से, तो अगर ऐसा कुछ सही जगह पे स्थिर हो, तो मैं करूँगा, बिलकुल, आप मुझे वहां पे भी देखेंगे, प्रोमो देखा, सब कुछ देख नकुल भाई से बात की, सब किया, मिले, तो बड़ा अच्छ लगा हमें, and I'm very happy for him, and वो अच्छी तरह जानते के, what he means to me, and how much I'm proud of him, and all the best, नकुल भाई. यही तो है डिजिटल दुनिया का दिल, जहां अगर मॉडर्न कल्चर के लिए चगा है, तो आपके आध्यात में के लिए भी ठेड़ सारा स्पेस है. मुंबई से रुजला फनैंडिस के साथ, ABB News Report. ABB News आपको रखे आगे.